आज गंगा दशहरा का पर्व है। हर साल ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि गंगा दशहरा का पर्व के रूप में मनाई जाती है। हर साल गंगा मैया के इस पर्व गंगा दशहरा को लोग पूरी श्रद्धा के साथ मनाते हैं। ये दिन इसलिए विशेष है क्योंकि माना जाता है कि इसी दिन माँ गंगा का आगमन धरती पर हुआ था। इस दिन गंगा नदी में स्नान ध्यान करने से व्यक्ति को सभी पापों से मुक्ति मिलती है। इस दिन दान धर्म करने का विशेष महत्व माना गया है। गंगा दशहरा पर्व सनातन संस्कृति का एक पवित्र त्योहार है। गंगा दशहरा से एक पौराणिक कथा भी जुड़ी हुई है। हिंदू धर्म ग्रंथों और पौराणिक कथाओं के अनुसार ये कहा जाता है कि सतयुग में सगर नामक एक राजा थे जो सूर्यवंश राजकुल पर शासन करते थे। राजा सगर राजा भागीरथ के पूर्वज थे। एक बार राजा सगर ने अपनी उत्कृष्टता और संप्रभुता साबित करने के लिए अश्वमेध यज्ञ किया। यज्ञ के परिणामों और चिंता व भय के कारण भगवान इंद्र डर गए और उन्होंने अश्वमेध यज्ञ के घोड़ों को चुरा लिया ताकि ये पूरा ना हो सके। उन्होंने ऋषि कपिला के आश्रम में घोड़ों को छोड़ दिया। जब राजा सगर और उनके पुत्रों को घोड़ों के बारे में पता चला तो उन्होंने गलती से ऋषि कपिला को अपने घोड़ों को चुराने वाले व्यक्ति के रूप में देखा। इस प्रकार क्रोध और प्रतिशोध में राजा के सभी पुत्र पवित्र ऋषि पर हमला करने वाले थे, लेकिन इससे पहले वो किसी तरह से पाप पूर्ण कृत्य को करते ऋषि ने उन्हें श्राप दे दिया और वो सभी जल गए। इस सभी बातों को जानने के बाद ऋषि कपिला ने राजा सगर के आयुष्मान नाम के पोते को घोड़े लौटा दिए। उन्होंने ऋषि से अपने श्राप को वापस लेने का अनुरोध किया। इसके लिए ऋषि कपिला ने उनसे कहा कि मैं अपने श्राप से तभी छुटकारा दिला पाऊंगा जब देवी गंगा पृथ्वी पर आकर उन सभी को अपने दिव्य जल से शुद्ध करेगी। बाद में भागीरथ राजा के उत्तराधिकारियों में से एक ने देवताओं की मदद लेने और पिछले कर्म से छुटकारा पाने और अपने पूर्वजों की आत्माओं की शुद्धि करने के लिए घोर तपस्या की। वो जानते थे कि केवल गंगा ही उन्हें पवित्र करने की शक्ति रखती हैं। भागीरथ ने कठोर तपस्या की और आखिरकार युगों के बाद भगवान ब्रह्मा ने उन्हें आश्वासन दिया कि देवी गंगा पृथ्वी पर अवतरित होंगी और उनकी मदद करेंगी। लेकिन फिर भी एक बड़ी दुविधा थी, क्योंकि गंगा मैया का प्रवाह इतना मजबूत था कि पृथ्वी को पूरी तरह से नष्ट कर सकता था। भगवान ब्रह्मा ने भागीरथ को भगवान शिव से अपने बालों से नदी को छोड़ने का अनुरोध करने के लिए कहा, क्योंकि वो एकमात्र ऐसे हैं जो गंगा के प्रवाह को नियंत्रित कर सकते हैं।
भागीरथ की भक्ति और सच्ची तपस्या के कारण भगवान शिव सहमत हो गए और इस तरह गंगा माँ पृथ्वी पर आई और उनके और उनके पूर्वजों की आत्माओं को शुद्ध किया। दुनिया में गंगा नदी के जल को सबसे पवित्र जल माना गया है और ये कहा जाता है कि इसके जल से स्नान करने से सारे पाप धुल जाते हैं। इस पावन पर्व पर माँ गंगा का ध्यान करें, पूजन करें और आप सभी को गंगा दशहरा की शुभकामनाएं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.